तो आज का इस वीडियी में हम सीखने वाले time series time series की method season index आज apply करना हम सीखेंगे और लेडी मेंने एक question लिखा हुआ है इस question पे देखें season index का solution कैसे किया जाएगा तो लेडी आब हो Q1, Q2, Q3, Q4 एसे चार season दिये गए और उपकी चार year की value दिये गई है तो हम यह sums पहले लिखना होगा और उसके नीचे extra column हमे एड करने होगे season index को solution करने के लिए तो जो पहला column हमे एड करना होगो होना चाहिए यह पहला total का में समय है यह चिकने भी value दिये गए उतका हमे total करना है तो Q1 में यह आपर चार value दिये गई इन चार को प्या करेंगे पहले total करेंगे तो total करेंगे तो हमें मिलेगा तो total मिलेगा 504 second 590 third का total मिलेगा 544 fourth का total मिलेगा 442 तो पहला column हमें एड करना है total का जितने भी value दिये लिए उन्हें total कर देना होगा second second column हमें एड करना है average का तो average के लिए हम इस total को डिवाइड करना होगा तो 504 से डिवाइड करेंगे फॉर्स से तो average मिलेगा 126, second 590 डिवाइड बाइड बाइड फॉर्स से तो average मिलेगा 136, fourth, 442 डिवाइड करेंगे फॉर्स से तो इसका average मिलेगा 110.5 second column हमने add किया average का, average के लिए हमें जितनी value add किये मुतने से हमें डिवाइड कर देना है third column add किया जाएगा general average general average मिलेगा जिससे हमें average फाइड आट हो किया है उसी तरब से हमें general average मिलेगा到 क्यांद है ये average के लिए हमें total value को डिवाइड के लिए tout आट हमने डिवाइड लेगे general average के लिए हमें average का total काना होगा तो यहाँ पर एक k spear करना ना है जो average दिया का है उसका हमें total कर देना तो ऊसका total आएगा 520 अब उसको general average करने के लिए same process यह जो total निकला है यह कितनी value का total है आपर 1, 2, 3, 4 तो 4 value का total लिए दोको इसको average करने के लिए divide करेंगे 4 तो 4 से divide करने पर जो मिलेगा वो बन जाएगा general average और general average 4 का semi होगा Q1 का भी 130 होगा Q2 का भी Q3 और Q4 सारा का semi होगा general average तो average का general average किया गया last of final हमारा method का question add किया गया जो है seasonal indices तो seasonal indices के लिए एक formula अपलाए करना होगा जैसे कि first of Q1 के लिए अपलाए करने थे हैं तो formula कुछ ऐसा है कि पहले हमें average divide करना होगा general average से 0.2 होता है 100 means average Q1 का average 126 into 100 divide उसका general average 130 तो हमें जो answer भी लेगा वो बन जाएगा seasonal indices जो answer भी लेगा 96.92 ये होगा हमारा first का seasonal indices 96.92 अब अब आपे same process ही अपलाए करना है Q2 की लिए Q3 की लिए Q4 की लिए average divided by general average into 100 तो हमें जो value भी लेगा 113.46 104.62 85 ये जो में final answer मिला है ये है seasonal indices का answer अब स्रावस में verified कसर दीए कि जो हमारा solution निकला है वो right है या wrong तो seasonal indices के अंदर आपको एक bracket add कर देना है यहाँ seasonal indices 1,2,3,4 की season का indices है जो हमने अल्रीड अंसर दीका रहा है उनका हमें total करना होगा 1,2,3,4 है तो यहाँ total 400 आना चाहिए 399.99 हो सकता है वो भी right होगा और 400.01 भी हो सकता है वो भी right होगा तो अगर same answer है तो से right बना जाएगा या 3 value होगी तो इसका total 300 आना चाहिए इस चाहिए से शिजाल इंडाइस solution किया जाएगा